Hello, welcome back to our YouTube channel study 54 Mainpuri. Dear friends, I hope कि आप सब लोग अच्छे ही होंगे और आपकी स्टडी चल रही होगी। डियर फ्रेंड्स, बहुत जल्द एसएससी जेई का और डीआरडीओ का दोनों ही एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो मैंने उन्हीं एग्ज़ाम को थोड़ा सा एनालिसिस करते हुए आपके लिए कुछ Electrical Machines के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आज के सेशन में रखे हैं, जो कि प्रीवियस एग्ज़ाम्स में आए हुए क्वेश्चन हैं डियर फ्रेंड्स। और आई होप कि आपको वो सारे ही क्वेश्चन आप डिस्कस करेंगे तो उनसे आपको कोई ना कोई टॉपिक ज़रूर मिल जाएगा। ठीक है डियर फ्रेंड्स, तो चलिए चलते हैं आज के पहले फर्स्ट क्वेश्चन पर। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्रेणी में संयोजित दो डीसी करंट सीरीज मोटर, ठीक है, किसी यांत्रिक भार पर परिचालन कर रही है, किसी मैकेनिकल लोड पर वो चल रही है। यदि मोटरों को समांतर में संयोजित कर उसी भार का परिचालन करना हो तो चाल होती है, कितनी चाल होती है ये पूछा है। ठीक है, थोड़ा सा इंग्लिश में बता देते हैं कि कोई एक सीरीज मोटर है जो कि क्या है, जिस दो क्या है एक सीरीज में कनेक्टेड हैं और दो डीसी करंट सीरीज मोटर हैं जो किसी मैकेनिकल लोड पर चल रही हैं। यदि दोनों को ही पैरेलल में कनेक्ट कर दें तो फिर उसकी चाल पर क्या इफ़ेक्ट होगा ये पूछा है। ठीक है, तो पहले तो आपकी सीरीज में कनेक्ट थी, अब कर दी है पैरेलल में कनेक्ट। तो देखिए पैरेलल में कनेक्ट करने पर क्या हो जाएगा, दुगुने से कुछ अधिक आपकी चाल जो है वो आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, तो आपका option A is the right answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं डियर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है एंड इम्पोर्टेंट, एक सिंक्रोनस मोटर में क्या दिया है, एक सिंक्रोनस मोटर में निवेशित शक्ति का शक्ति गुणांक निम्न का समायोजित करके किया जाता है। ठीक है, आपको इंग्लिश में बता दें कि एक सिंक्रोनस मोटर है, उसका उसकी इनपुट पावर जो है वो power factor low low power factor के साथ कनेक्टेड है, तो वो करके किया जाता है। क्या किया जाता है डियर फ्रेंड्स, देखिए एक्साइटेशन का जो रिजल्ट निकलता है वही होता है। ठीक है, यानी कि option A is the right answer. Next question पर चलते हैं dear friends. Wave wound armature आयुक्त एक सिक्स पोल डीसी मशीन के लिए कितने वृक्षों की आवश्यकता होती है? ठीक है, तो वेव वाइंडिंग में एक सिक्स पोल की डीसी मशीन है, उसके लिए वृक्षों की संख्या पूछी है, तो वेव वाइंडिंग में आपकी वृक्षों की संख्या जो है वो दो होगी। ठीक है, यानी कि option A is the right answer. Next question पर चलते हैं। आमतौर पर सीलिंग फैन मोटर के लिए उपयोग किए जाने वाले संधारित्र का मान 2.3 माइक्रोफैराड होता है और संधारित्र के किसी प्रकार का उपयोग किया जाता है, किस प्रकार का, किस टाइप के संधारित्र का जो है उपयोग किया जाता है, ये पूछा है। तो देखिए आमतौर पर सीलिंग फैन के लिए आप पेपर, जो पेपर कैपेसिटर होता है उसकी यूज़ करते हैं, यानी कि इसका ऑप्शन जो है वो फर्स्ट हो जाएगा सही। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर डियर फ्रेंड्स। सिंक्रोनस मोटर के लिए वी वक्रों के लिए ग्राफ किसके बीच बनाया जाता है? ठीक है, तो सिंक्रोनस मोटर का जो आप ग्राफ बनाते हैं वी वक्रों के लिए किस किस के बीच बनता है, ये पूछा है आपसे। तो डियर फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है ये। ठीक है, देखिए तो आप जो बी वक्र बनाते हैं वो जो पावर करंट होती है उसके बीच और पावर फैक्टर होता है उसके बीच बनाते हैं। ठीक है, बी वक्र जो बनाते हैं आप वो पा, पावर करंट और power factor B I cos phi के बीच बनाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं डियर फ्रेंड्स। किसी इंडक्शन मोटर में रोटर आउटपुट तथा रोटर इनपुट का अनुपात दिया है 0.96, तो मोटर का स्लिप पूछा है। तो स्लिप निकालने का बहुत सारे फार्मूले होते हैं डियर फ्रेंड्स, आपको सारे ही फार्मूले पता होना चाहिए। एक तो होता है N S minus N upon N S into hundred, ये स्लिप परसेंटेज निकालने का फार्मूला है डियर फ्रेंड्स। ठीक है, एक होता है 120 एफ अपॉन पी और एक होता है डियर फ्रेंड्स रोटर का ग्रॉस आउटपुट। ठीक है, रोटर का ग्रॉस आउटपुट, ठीक है, आउटपुट अपान रोटर का ही ग्रॉस इनपुट बराबर वन माइनस एस। आपको यही फार्मूला यहाँ पर यूज करना है। जब आप इस फार्मूले का यूज़ करेंगे तो आप कैसे लगाएंगे डियर फ्रेंड्स, आपको इसकी वैल्यू डिफाइंड है यहाँ पर zero point nine six, zero point nine six is equal to one minus S. अब एस इधर आ जाएगा इस पक्ष में, तो एस बराबर one minus zero point nine six. जब जीरो पॉइंट नाइन सिक्स घटाएंगे वन में से तो आपका जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा और यही डियर फ्रेंड्स zero point four percent ही आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, आई होप कि समझ में आ गया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दो कला चार ध्रुव स्थायी चुंबक स्टेपर मोटर का एक क्रम होगा। तो देखिए क्रम पूछा है डियर फ्रेंड्स, इससे भी क्वेश्चन बन जाता है और अक्सर ही पूछ लेते हैं ये। तो कितना क्रम होता है, कितने डिग्री का? बाईस डिग्री का, बाईस डिग्री का क्रम बनता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। मशीनों में क्षमता की हानि निम्न में से किसके कारण होती है? तो कैपेसिटी लॉस जो होता है वो मशीनों में किसके कारण होता है, ये पूछा है डियर फ्रेंड्स। तो आपको ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट भी है। इस पर स्टार करेंगे आप पहले, क्योंकि कंफ्यूजन क्रिएट करता है। क्या है मशीनों का, मशीनों की जो कैपेसिटी लॉस होती है, ठीक है, तो वो किसके कारण होती है? तो वो कैपेसिटी लॉस जो है वो फ्रिक्शन के कारण होती है, ठीक है। किसके कारण होती है? फ्रिक्शन के कारण होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं डियर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन मिली हेनरी के तीन जो है इंडक्टर वो डेल्टा में कनेक्टेड हैं, तो स्टार में कनेक्ट करें तो प्रत्येक भुजा के लिए इंडक्टर का मान पूछा है, ठीक है। तो देखिए एक आप जब डेल्टा टू स्टार कन्वर्जन करते हैं तो अगर उसमें कंडीशन दी है एल वन बराबर एल टू बराबर एल थ्री, देखिए डेल्टा में कनेक्ट है और दूसरी चीज़ सिक्सटी मिली हेनरी ही वैल्यू दी है तीनों की, ठीक है। तो तीनों ही डेल्टा में जो कनेक्ट हैं वो तीनों ही वैल्यू कितनी दी है, सिक्सटी मिली हेनरी। तो अब इसमें आप स्टार में कनेक्ट करेंगे तो जब एल वन टू या टू थ्री या थ्री वन निकालेंगे तो एक फार्मूला होता है डियर फ्रेंड्स, एल डेल्टा में दिया है और डिवाइडेड बाई थ्री, जो डेल्टा में वैल्यू दी है उसे आप थ्री से डिवाइड कर देंगे और डेल्टा में वैल्यू कितनी दी है सिक्सटी, तो आप सिक्सटी को थ्री से डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा twenty. Twenty milli henry is the right answer. Okay, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट एंड इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है डियर फ्रेंड्स आपका क्या है, देखिए इलेक्ट्रॉनिक मोटर में कार्बन ब्रश प्रयुक्त किए जाते हैं। तो जो Electrical मोटर्स होती हैं उनमें कार्बन ब्रश क्यों यूज़ किए जाते हैं डियर फ्रेंड्स? देखिए वो धारा के बहाव को रास्ता प्रदान करने के लिए यूज किए जाते हैं, यानी कि option B is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। बड़ी डीसी Machines के लिए फुल लोड पर कॉम्यूटेशन जो कंडीशंस होती हैं वो निम्न में से किसके द्वारा जांची जा सकती हैं, ठीक है। तो किसके द्वारा जांचते हैं डियर फ्रेंड्स? यहाँ पर देखिए जो आप टेस्ट करते हैं हॉपकिंसन टेस्ट, उसी के द्वारा जांचते हैं, ठीक है, यानी कि option D is the right answer. Next question है dear friends, capacitor start single phase induction motor में करंट, करंट दिया है कैसी होती है? देखिए स्टार्टिंग वाइंडिंग में वोल्टेज बढ़ा देती है, ठीक है, आप याद रखेंगे capacitor start single phase induction motor है और वो उसमें क्या होता है, जो करंट होती है वो स्टार्टिंग के समय वाइंडिंग में वोल्टेज को बढ़ाती है, फिर धीरे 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 एक कंडीशन ऐसी आती है कि स्पीड जो है वो थोड़ी सी नॉर्मल कांस्टेंट हो जाती है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या है? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं डियर फ्रेंड्स, भार बढ़ाने के साथ डीसी करंट शंट मोटर की चाल कैसी होती है? देखिए अगर आप लोड बढ़ाएंगे डीसी करंट शंट मोटर का, अगर आप लोड बढ़ाएंगे तो क्या होगा, चाल की स्पीड भी बढ़ेगी या घटेगी, ये पूछा है। तो देखिए चाल भी बढ़ जाती है, लोड बढ़ने के साथ स्पीड भी बढ़ती है, किसकी? डीसी शंट करंट मोटर की, ठीक है। चलिए यानी कि option C is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अल्टरनेटर में पावर फैक्टर का आर्मेचर अभिक्रिया का प्रभाव निम्नतम में से होता है, कौन सा होता है? ऑप्शन दिए हैं जीरो पॉइंट फाइव लैगिंग या फिर zero point eight six six leading या फिर zero point eight six six lagging, फिर दिया है यूनिटी। तो देखिए अल्टरनेटर जो है वो आपका यूनिटी पावर फैक्टर पर चलता है डियर फ्रेंड्स। कैसे चलता है? यूनिटी पावर फैक्टर पर चलता है, यानी कि option D is the right answer. Okay, next question पर चलते हैं डियर फ्रेंड्स। डीसी मोटर की चाल है, ये पूछा है डीसी मोटर की चाल जो है वो है कैसी है? फ्लक्स के समानुपाती होती है या फिर फ्लक्स के वर्ग के समानुपाती या फिर फ्लक्स की व्युत्क्रमानुपाती होती है या फिर फ्लक्स के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो डियर फ्रेंड्स आपका राइट आंसर जो है फ्लक्स की व्युत्क्रमानुपाती होती है, यानी कि C is the right answer. तो डियर फ्रेंड्स आज के लिए यहीं तक रखते हैं और आपके 15 इंपॉर्टेंट Questions जो हैं वो Electrical Machines के कंप्लीट होते हैं और आप इन्हें रिवीजन कीजिए और डियर फ्रेंड्स सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में और लाइक और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।